फिर भी आप ये गणेश चतुर्थी का त्योहार, वो भी इतने बड़े लेवल पर, पीछे बुद्ध पूर्णिमा त्योहार गया था, हमने तो नहीं सुना आपके मुंह से कभी आपने बधाई भी दी हो। अरविंद केजरीवाल जी ने अपना आरएसएस वाला जो मुखौटा है उसको जग जाहिर कर दिया है। अब हमारे पास कुछ भी ज्यादा सोचने समझने के लिए नहीं है। मुख्यमंत्री दिल्ली यह मानते हैं और इस बात को जानते हैं कि किसी भी मनुष्य की गर्दन काट कर उस पर हाथी की गर्दन को फिट किया जा सकता हो। तो साथियों, आज जो अरविंद केजरीवाल जी गणेश चतुर्थी के त्योहार की जो बधाइयां दे रहे हैं, आज उन्होंने कहा कि इसका लाइव टेलीकास्ट वे अपने जो उनका आईटी सेल है उसके माध्यम से करेंगे और पूरी दिल्ली की दो करोड़ जनता उसे देखेगी। इसके साथ ही उन्होंने यह भी कहा कि गणेश चतुर्थी के पीछे एक बहुत बड़ा इतिहास छुपा हुआ है जिसको कि इस देश की जनता जानती नहीं है। उन्होंने यह भी कहा कि जो गणेश जी हैं वे उनके आराध्य हैं, वे पहले भगवान हैं, उनकी पूजा सबसे पहले की जाती है। साथियों, मुझे श्री अरविंद केजरीवाल जी की बुद्धि पर बड़ा तरस आता है और मैंने सुना है कि वे कई बार पूज्य गुरुजी सत्यनारायण गोयनका जी के शिविरों में गए हैं, विपश्यना शिविरों में, और 10-10 दिन तक कई शिविर अटेंड कर चुके हैं। और साथियों, सत्यनारायण गोयनका जी एक व्यक्ति के मस्तिष्क को बिल्कुल शुद्ध कर देते हैं, निर्मल कर देते हैं, उसके भीतर से सांप्रदायिकता के जहर को बिल्कुल निकाल देते हैं। लेकिन ये कैसा व्यक्ति है, मेरी समझ से बाहर बात है। हम अपना मिशन कई बार चलाते वक्त ऐसे लोगों से रूबरू होते हैं जिनको हम समझाने का कार्य करते हैं। हम जब अपने समाज में जाते हैं तो ऐसे लोगों से भी हमारा सामना होता है जो पढ़े लिखे नहीं हैं, जिनकी बुद्धि का लेवल बहुत कम है, वे गवार टाइप, जिन्हें कहें कि मूर्ख के समान होते हैं। उनको जब हम समझाते हैं, उनको जब हम तर्क देते हैं, किसी भी बात के लिए तर्क देते हैं, और उस तर्क के बाद वो हाँ हाँ भी कहते हैं कि हाँ आप ठीक कह रहे हैं, हाँ आपकी बात बिल्कुल ठीक है। लेकिन उसके बाद फिर हम देखते हैं कि जिन बातों पर उन्होंने अपनी मुंडी हिलाई थी, हाँ हाँ किया था, हाँ आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं यह कहा था, उसी बात को फिर से वे अपने जीवन में अपनाने लगते हैं।
तो ऐसे लोगों को मैंने मूर्ख कहा कि ऐसे लोग मूर्ख हैं, ऐसे लोग महामूर्ख हैं, जो ना तो अपनी बुद्धि पर विश्वास करते हैं, ना अपनी जुबान पर कायम रहते हैं। और ऐसे मूर्खों की पराकाष्ठा को भी पार करते हुए श्री अरविंद केजरीवाल जी मुख्यमंत्री दिल्ली ने तो मूर्खता की सारी हदें पार कर दी हैं। भाई, राजनीति की कुछ मांग होती है, हम समझते हैं, लेकिन दिल्ली की जनता ने आपको गणेश चतुर्थी का त्योहार मनाने के लिए वोट नहीं दिया था। किसी पार्टिकुलर धर्म के बारे में कोई उनका उत्सव मनाने के लिए आपको वोट नहीं दिया था। आपको तो केवल जो दिल्ली की जनता के मुद्दे हैं, बिजली है, पानी है, उस पर वोट दिया था। आपको तो जरूरत ही नहीं है किसी और मुद्दे को लेकर आने की, आपको तो जरूरत ही नहीं है कोई सांप्रदायिकता जैसी सांप्रदायिकता जैसी बातें करने की या किसी धर्म के किसी तीज त्योहार को मनाने की। फिर भी आप ये गणेश चतुर्थी का त्योहार, वो भी इतने बड़े लेवल पर, पीछे बुद्ध पूर्णिमा त्योहार गया था, हमने तो नहीं सुना आपके मुंह से कभी आपने बधाई भी दी हो, कभी आपने ऐसे बधाई संदेश चार मिनट का आपने फेसबुक के माध्यम से आपने टेलीकास्ट कराया हो, लाइव टेलीकास्ट कराओ, हमने तो नहीं सुना। जिसे पूरी दुनिया मानती है उसको किसी ने नहीं सुना आपके मुंह से, उसके बधाई संदेश को किसी ने नहीं सुना, किसी ने नहीं जाना, क्योंकि ये आरएसएस की पॉलिसी है। ये आरएसएस की पॉलिसी है कि इस देश में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की विचारधारा और बुद्ध की विचारधारा को दफन करना है, और ये आरएसएस की जो पॉलिसी है उसको आप आगे बढ़ाने का कार्य कर रहे हैं। तो साथियों, मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से मैं थोड़ा सा जागरूक करना चाहूंगा कि किस गणेश चतुर्थी या किस गणेश के उत्सव को आज मनाने के लिए श्री अरविंद केजरीवाल मुख्यमंत्री दिल्ली अपना बधाई संदेश जारी करते हैं। सबसे पहले तो मैं श्री अरविंद केजरीवाल जी के जो उनकी बुद्धि है उस पर कुछ प्रश्न चिन्ह लगाना चाहूंगा। क्या श्री अरविंद केजरीवाल जी यह मानते हैं कि कोई भी जीव इस संसार में गणेश जी जैसा दिखने वाला आज तक उत्पन्न हुआ है या भविष्य में कभी उत्पन्न हो सकता है? क्या श्री अरविंद केजरीवाल जी दिल, मुख्यमंत्री दिल्ली यह मानते हैं और इस बात को जानते हैं कि किसी भी मनुष्य की गर्दन काट कर उस पर हाथी की गर्दन को फिट किया जा सकता हो?
क्या श्री अरविंद केजरीवाल जी यह मानते हैं और यह जानते हैं कि एक जो मनुष्य है उसकी गर्दन का साइज और एक हाथी उसकी गर्दन का साइज बिल्कुल समान है, उसकी आकृति समान है, उसको फिट किया जा सकता है? क्या एक मनुष्य की जो नसें हैं जिनको कि उस हाथी की गर्दन की नसों से जोड़ा जाना है, उसकी जो शल्य चिकित्सा की जानी है, क्या वे समान हैं? क्या हाथी का ब्लड ग्रुप और मनुष्य का ब्लड ग्रुप समान है? क्योंकि रक्त प्रवाह होगा, गर्दन का जो रक्त है वो शरीर में जाएगा मनुष्य के, मनुष्य शरीर का जो रक्त है वो हाथी की गर्दन में भी प्रवाहित होगा। क्योंकि हम जानते हैं, साइंस पढ़ने वाले लोग जानते हैं कि पूरे शरीर में एक जैसा रक्त होता है और वह सर से लेकर पांव तक लगातार प्रवाहमान रहता है, निरंतर चलता रहता है। तो क्या यह संभव है? क्या इस बात को श्री अरविंद केजरीवाल जी मानते हैं? क्या श्री अरविंद केजरीवाल जी इस बात को भी मानते हैं कि जब शिव जी ने गणेश की गर्दन काट दी थी और उसके बाद हाथी की गर्दन उनको फिट करनी पड़ी उस गणेश के शरीर पर, क्या वहां पर गणेश की गर्दन नहीं थी? उन्होंने हाथी की गर्दन काट कर ही उस पर क्यों लगाई? क्या श्री अरविंद केजरीवाल जी यह मानते हैं कि किसी हाथी की सवारी चूहा हो सकती है? और क्या अरविंद केजरीवाल जी यह भी मानते हैं, जैसा कि मोदी जी ने अमेरिका में जाकर पूरी दुनिया के सामने भारत की बड़ी भारी बेइज्जती कराई और उन्होंने यह कहा कि पूरी दुनिया में सबसे पहले जो सर्जरी हुई वो भारत में हुई, और ये गणेश की जो सर्जरी हुई, यानी कि इंसान की गर्दन को काट कर उस पर हाथी की गर्दन को फिट करके जो सर्जरी हुई, उसको मोदी जी ने कहा कि ये दुनिया की पहली सर्जरी है। क्या श्री अरविंद केजरीवाल जी मोदी जी की इस बात से इत्तेफाक रखते हैं? साथियों, ये ऐसे प्रश्न हैं जो अरविंद केजरीवाल जी को इन प्रश्नों का ऐसे ही लाइव टेलीकास्ट करके जवाब देना चाहिए, एक एक प्रश्न का जवाब देना चाहिए, बताना चाहिए कि क्या गणेश जैसा कोई जीव इस संसार में अस्तित्व में आ सकता है। उन्हें बताना चाहिए। इस त्योहार को मनाने से पहले, इस त्योहार के लिए बधाई देने से पहले उनको बताना चाहिए। वे बुद्ध के संदेश को कभी जाहिर नहीं करते हैं, वे बुद्ध के सिद्धांतों को कभी नहीं बताते हैं। जिस बुद्ध ने इस दुनिया को शांति, भाईचारे का संदेश दिया, क्या अरविंद केजरीवाल जी आपको शांति की जरूरत नहीं है, अहिंसा की जरूरत नहीं है? आपको पूरी दुनिया में शांति और अहिंसा कायम नहीं करनी है? क्या आप शत्रुता ही पैदा करना चाहते हैं पूरी दुनिया में?
तो साथियों, मैं इस वीडियो के माध्यम से सिर्फ इतना ही बताना चाहता था कि श्री अरविंद केजरीवाल जी ने अपना आरएसएस वाला जो मुखौटा है उसको जग जाहिर कर दिया है। अब हमारे पास कुछ भी ज़्यादा सोचने समझने के लिए नहीं है। और अब श्री राजेंद्र पाल गौतम जी अगर अपने वीडियो के माध्यम से लाइव टेलीकास्ट करके श्री अरविंद केजरीवाल जी के इस कथन का खंडन नहीं करते हैं तो मैं यह समझता हूं कि हमें भी श्री राजेंद्र पाल गौतम जी से दूरियां बना लेनी चाहिए। हालांकि मैं हमेशा यह कहता आया हूं कि दिल्ली की विधानसभा में एकमात्र बहुजन समाज के मिशन मूवमेंट का प्रतिनिधित्व करने वाला व्यक्ति श्री राजेंद्र पाल गौतम जी हैं और वे कम से कम हमारे समाज के मिशन मूवमेंट का प्रतिनिधित्व तो कर रहे हैं। लेकिन साथियों, बार-बार मैं इस बात के लिए भी आप लोगों को आगाह करता आया हूं कि वे जिस तरीके से एकाएक भीम मिशन चलाने लगे हैं, बुद्ध का और अम्बेडकर का नाम खुले तौर पर जपने लगे हैं, तो उससे सिर्फ एक ही बू आती है, वो है राजनीति की बू। वे राजनीतिक स्वार्थों की पूर्ति करने के लिए, क्योंकि हम दूसरी पार्टी में हैं और दूसरी पार्टी में होते हुए हमें अपने आका के हुक्म का पालन ही करना पड़ता होता है। अगर हम अपने आका के हुक्म का पालन नहीं करेंगे तो उस पार्टी में नहीं रह सकेंगे, उस पार्टी में रहकर वहां विधायक नहीं बन सकते, सांसद नहीं बन सकते। लेकिन वे केवल अपने लिए चाटुकारिता कर रहे हैं, अपने स्वार्थों की पूर्ति कर रहे हैं। वे नहीं चाहते कि इस मिशन मूवमेंट से कोई और व्यक्ति आए इस पार्टी में और उनको चैलेंज करे, उनके पद प्रतिष्ठा को चैलेंज करे। तो साथियों, हमें यह समझना चाहिए कि निजी स्वार्थों की पूर्ति करना बड़ा आसान है, लेकिन सामाजिक हितों की लेकिन सामाजिक हितों को साधना बहुत ही मुश्किल है। और राजनीतिक व्यक्ति को हमेशा सच नहीं बोलना होता, झूठ भी बोलना होता है। उसकी अपनी मर्यादाएं हैं, क्योंकि उसको जो है वे बातें भी करनी होती हैं जो जनता चाहती है। अगर जनता अंधी है तो उनको जो है अंधों का साथ चाहिए तो अंधा ही बनना पड़ता है। ये राजनीति की डिमांड हो सकती है, ये राजनीति की मांग हो सकती है। लेकिन साथियों, अगर आप सामाजिक कार्यकर्ता हैं, जैसे कि मैं सामाजिक कार्य करता हूं और सामाजिक कार्य करते वक्त कभी भी मैं झूठ नहीं बोलता और जब सच बोलता हूं तो मुझे अपनी बातों में लाग लपेट करने की कोई आवश्यकता नहीं पड़ती। जैसे कि परम पूज्य बाबा डॉक्टर भीमराव अम्बेडकर ने इस देश के लोगों को जगाने के लिए केवल और केवल सत्य बोला, बुद्ध ने केवल सत्य और सत्य बोला। जिन लोगों को वह सत्य समझ में आया उन्होंने अपना कल्याण कर लिया, उन्होंने अपना उद्धार कर लिया। और जिन लोगों की बात समझ में नहीं आई वे आज भी वहीं फंसे हुए हैं, उसी दलदल में फंसे हुए हैं और लगातार वे अपने बच्चों का नुकसान कर रहे हैं। तो साथियों, मैं उम्मीद करता हूं कि आप इस वीडियो के माध्यम से जागरूक होंगे और अपने लिए उचित निर्णय ले सकेंगे। और यदि आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक जरूर करें और उसको शेयर जरूर करें।
अपना चैनल, आपका चैनल, समाज का चैनल, देश का चैनल NB NEWS 24x7 को आप लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज्यादा से ज्यादा इसकी वीडियो को शेयर करें ताकि हर खबर को मैं आप तक आसानी से पहुंचा सकूं।